हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं Director of Education GNCT of Delhi की Worksheet 24, जो कि क्लास नाइन्थ के लिए है। सब्जेक्ट आपका साइंस है। डेट है इसकी थर्ड सितंबर 2021। आप अपना नेम एंड अपनी क्लास टीचर का नेम लिखेंगे। तो आज हम अपनी chapter the fundamental unit of life continue करेंगे, जिसमें हम माइटोकॉन्ड्रिया एंड वैक्यूल के बारे में पढ़ेंगे। जिज्ञासा दी थी, from where does a cell get energy to perform different life processes and how. तो ज्ञान पूछता है कि जो लाइफ, जो सेल है वो एनर्जी कहाँ से मिलती है ये सारी लाइफ प्रोसेसेस करने में, और वो कैसे। तो कहती है ज्ञान, this work is perform by cell organelles known as mitochondria. जो ये है, ये काम जो है वो सेल ऑर्गेनल्स से ही होता है, जो मिटोकॉन्ड्रिया है। All necessary energy required for various chemical activities to perform different life process is received release by mitochondria for life in the form of ATP, यानी एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। और तो जो माइटोकॉन्ड्रिया एक सेल ऑर्गेनल्स है, ये सारी जो एनर्जी है वो एक केमिकल एक्टिविटीज़ के फॉर्म में आ, कुछ रिलीज़ करता है, जिसे हम एटीपी कहते हैं, वो रिलीज़ करता है। Mitochondria provide energy to cell by producing ATP, यानी जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो प्रोवाइड एनर्जी करता है, प्रोवाइड करता है सेल को एटीपी प्रोड्यूस करते हैं। Therefore it is also known as power house, energy plant of the cell, यानी इसे हम पावर हाउस या energy plant of the cell भी कहते हैं। ATP is produced in mitochondria by the process of respiration. जो मिटोकॉन्ड्रिया है उसमें एटीपी कैसे प्रोड्यूस होता है? रिस्पिरेशन के प्रोसेस से। The body use energy stored in ATP for different activities. जो बॉडी है वो यूज़ करती है एनर्जी और स्टोर करती है एटीपी फॉर एटीपी पे डिफरेंट एक्टिविटीज़ से। ATP is the energy currency of the cell. ATP को हम एनर्जी करेंसी भी कहते हैं सेल का। The outer membrane of mitochondria is very porous while the inner membrane is deeply folded. यानी जो अदर मेम्ब्रेन है वो मिटोकॉन्ड्रिया का बहुत पोरस है, पर जो इनर मेम्ब्रेन है वो डीपली फोल्डेड है। Mitochondria is a cell organelles has its own DNA and ribosome. जो मिटोकॉन्ड्रिया उसका सेल ऑर्गेनल है, जिसके अपना ही डीएनए भी है, अपना राइबोसोम ही है। तो it can make some of its protein by its own, यानी अपना प्रोटीन भी खुद बना सकता है। तो दीदी, what is the importance of vacuole in a plant cell? तो ज्ञान पूछता है कि वैक्यूल का क्या इंपॉर्टेंट है प्लांट सेल में। तो जिज्ञासा कहती है ज्ञान, we make that vacuoles are small size और एबसेंट इन एनिमल सेल। तो वो कहती है कि हमें पता है कि जो वैक्यूल होते हैं वो छोटे साइज में होते हैं और एनिमल सेल्स में नहीं होते, but in plant cells they are sorry very large in size. पर प्लांट सेल में ये बहुत बड़े होते हैं। Generally centrally located in the cell, और ये जनरली सेल के एकदम सेंटर में होते हैं। In plant cell vacuoles are full of cell sap and provide turgidity rigidity of the cell. यानी प्लांट सेल में जो वैक्यूल होते हैं वो फुल होते हैं सेल और ये टर्गिडिटी, रिगिडिटी प्रोवाइड करते हैं सेल में। Many substance such as amino acid, various organic acid, some protein, sugar etcetera are store in it that has important in the life of plant cell. यानी ये जो सब्सटेंस है वो जैसे अमीनो एसिड और ऑर्गेनिक एसिड, कुछ प्रोटीन, वो सारे स्टोर होते हैं प्लांट के इम्पोर्टेंट लाइफ में। The cell membrane of vacuole is known as tonoplast. जो सेल मेम्ब्रेन है वैक्यूल का उसे हम टोनोप्लास्ट कहते हैं। It keeps the content of the cell separate from the cytoplasm of the cell. यानी ये जो कंटेंट होता है उसे सेपरेट करता है साइटोप्लाज्म से सेल के। In unicellular organism specialized vacuole also play important role in expelling excess water and some wastage from the cell. यानी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में जो स्पेशलाइज्ड वैक्यूल होती है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल, बहुत क्रूशियल रोल निभाती हैं। वो एक्सेस कर लेती है वाटर को और वेस्ट को हटा देती है अपने सेल से। अब इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन है, why mitochondrion is a known as power house of the cell. तो आप इसका आंसर करेंगे mitochondrion store energy in the cell form of ATP, ATP, so it is known as power house of the cell. यानी ये एटीपी को स्टोर करता है as a storing store energy cell में, तो इसे इसलिए हम power house of the cell भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, name any one function of the cell for which energy is needed. आपको कोई वन फंक्शन बताना है जिसमें एनर्जी ज़रूरी है सेल में, तो आप इसका आंसर करेंगे energy is required in the form of ATP to perform all chemical reaction in the cell. यानी सेल के अंदर जितने भी केमिकल रिएक्शन होते हैं वो उसके लिए एटीपी रिक्वायर्ड होती है जिससे एनर्जी मिलती है। तो ये सारे function ATP as a form of ATP energy देता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड हो जाएगा आपका, vacuoles are important part of which cell. तो वैक्यूल किस लिए इम्पोर्टेंट है? Name the membrane of the vacuole. यानी वैक्यूल की मेम्ब्रेन का नाम क्या आपको पता है? टोनोप्लास्ट है। तो आप इसका आंसर करेंगे the vacuoles are large in the plant cell. यानी जो वैक्यूल होते हैं वो प्लांट सेल में बड़े होते हैं और टोनोप्लास्ट है, नाम है, मेम्ब्रेन है वैक्यूल का। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, आपको लिखनी है फुल फॉर्म लिखनी है एटीपी की, तो आप इसका आंसर करेंगे एटीपी यानी एंड्रोसनाइन ट्राई ट्राइफॉस्फेट, तो ये आपका हो जाएगा। नेम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, name three substance store in vacuole of a plant cell. यानी आपको तीन सब्सटेंस बताने हैं जो कि वैक्यूल में स्टोर होते हैं प्लांट सेल में, तो आप इसका आंसर करेंगे अमीनो एसिड, ऑर्गेनिक एसिड और प्रोटीन, ये तीनों ही वैक्यूल में स्टोर होते हैं प्लांट सेल में। तो ये थी आपकी आज की वर्कशीट। आई होप आपको अच्छे से वर्कशीट समझ आ गई होगी।
अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद आने वाले बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको हर वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहे। हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आप एक सब्सक्राइब तो ज़रूर कर सकते हैं। आपके एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत खुशी मिलती है। ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वारी हो, आप वहाँ से हमसे पूछ सकते हैं। Thanks for watching video, bye bye guys.